तो ये दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सबका? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं again Moto Edge 60 ultra smartphone के बारे में। इससे पहले हमने एक वीडियो में पहले भी आपको बताया था और कुछ लीक्स थे उसके बताए थे। अगेन इस स्मार्टफोन के कुछ लीक्स एंड रूमर्स हैं जो निकल कर आए हैं, जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले इसकी Specifications की बात करते हैं। सबसे पहले मैं इसका डिजाइन आपको दिखा देता हूं। तो बैक साइड का कुछ इस प्रकार का डिजाइन है अभी के टाइम पर निकल कर आया है। देखो ये कोई ऑफिशियल नहीं है, बस लीक्स होकर आए हैं जिसमें बताया गया कि मोटो इस डिजाइन का यूज कर सकता है अपने इस स्मार्टफोन के अंदर। और बात करता हूँ फ्रंट साइड में, तो वही मिड पंच होल डिस्प्ले यहाँ पर रहने वाली है, जो कि फ्लैट डिजाइन के साथ अब की बार आ सकती है। जैसे कि हमें क्वाड कर्व डिस्प्ले देखने को मिल रही है अभी के टाइम पर फ्लैगशिप फोन्स में, सेम वैसी ही डिस्प्ले यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी। लेकिन जो ये डिस्प्ले होगी ना वो पी ओलेड डिस्प्ले रहेगी, जो कि टू के रेजोल्यूशन के साथ हमें यहाँ पर देखने मिलेगी एंड 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने मिलेगा। 4000 नीट्स पीक प्लस की हमें पीक ब्राइटनेस देखने मिलेगी और जो एच बी एम ब्राइटनेस होगी वो अप्रोक्सीमेट 2000 नीट्स की देखने मिलेगी। यानी जो डिस्प्ले होगी ना वो काफी अच्छी होगी और डिजाइन अब की बार बॉक्सी रहने वाला है, तो यहाँ पर हमें थोड़ा डिजाइन में फेरबदल जरूर देखने मिलेगा, लेकिन डिस्प्ले में हमें इतना कुछ खास चेंजेस यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे। कैमरा की बात करता हूं तो ट्रिपल रियर कैमरा ही अगेन देख मिलेगा, जिसमें प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, जिसमें बताया गया कि सोनी का I max nine two one sensor use होने वाला है और जो सेकेंडरी लेंस होगा वो भी 50 मेगापिक्सल का होगा, जो कि अल्ट्रा वाइड लेंस होने वाला है, जहां पर सोनी L Y T six hundred series का सेंसर यूज होने वाला है। एंड जो थर्ड लेंस होगा वो पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस होने वाला है 50 मेगापिक्सल का। और यहाँ पर भी बताया जा रहा है कि सोनी एल वाई टी सीरीज का ही कोई सेंसर होगा, मे बी वो 700 सीरीज का हो सकता है, बाकी चीजें हमें आने के बाद ही पता चलेंगी। 50 मेगापिक्सल की सेल्फी होगी, दोनों ही तरफ हमें 4K video recording का ऑप्शन देख मिलेगा, जिसमें 4K 30 FPS and 60 FPS तक का सपोर्ट हमें यहाँ पर देख मिलेगा। तो हम कह सकते हैं कि भाई कैमरा में हमें कुछ हद तक चेंज जरूर देखने को मिलेंगे। सेंसर्स वाइज तो अपग्रेड होगा ही, लेकिन अगर मैं कैमरा क्वालिटी की बात करता हूं तो no doubt Moto Edge six fifty ultra से यहाँ पर अपग्रेड जरूर देखने मिलेंगे एंड कुछ ए आई फीचर्स भी हमें यहाँ पर देखने मिलेंगे। तो नो डाउट यहाँ पर हमें आ, कुछ छोटे मोटे फीचर्स में भी बदलाव जरूर देख मिलेगा। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर परफॉर्मेंस वाइज, और परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो यहाँ पर अब की बार जो अपडेट निकल कर आया ना वो मुझे अटपटा लगा, क्योंकि हमने काफी सारे देखे हैं मोटो के स्मार्टफोन और जिनमें स्नैपड्रैगन का चिपसेट देख मिला है एंड बहुत ही कम रेयर चांसेस में मोटो ने मीडियाटेक के चिपसेट का यूज किया है अपने स्मार्टफोन के अंदर। लेकिन अब की बार बताया जा रहा है कि यहाँ पर मोटो अपने स्मार्टफोन में मीडियाटेक डायमेंसिटी 9300 प्लस चिपसेट का यूज कर सकता है, क्योंकि लास्ट अपडेट में हमने देखा था वहां पर स्नैपड्रैगन का एट जेन थ्री बताया था। और अगर मैं इसके कॉम्पिटिटर की बात करता हूँ तो वो मीडियाटेक का ही चिपसेट है और मीडियाटेक के चिपसेट्स की भी अपनी एक खासियत होती है, वहां पर हीटिंग जैसे इशूज काफी कम होते हैं, लेकिन कुछ नेगेटिव पॉइंट भी होते हैं। बाकी वो चीजें हमें आने के बाद ही पता चलेंगी, अभी हमें इसके ऊपर डिस्कस नहीं करना चाहिए।
यही चिपसेट बताया जा रहा है। और इसके साथ अगर मैं स्टोरेज टाइप की बात करता हूँ तो U F S four point zero का स्टोरेज टाइप देखने मिलेगा, L P D D R five X type की रैम रोम हमें देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल अगर मैं परफॉर्मेंस के हिसाब से बात करता हूँ तो नो डाउट अच्छा रहेगा, लेकिन अगर मैं जिस प्राइसिंग में स्मार्टफोन आएगा उस प्राइसिंग के हिसाब से बात करता हूँ तो ईजिली वहाँ पर मीडियाटेक डायमेंसिटी नौ हज़ार चार सौ प्लस या स्नैपड्रैगन का एट जेन इलाइट देख मिलेगा, जो कि इससे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो हाँ, हम ये नहीं कह सकते कि प्राइसिंग के हिसाब से बेटर परफॉर्मेंस हमें यहाँ पर देखने मिलेगी। बात करते हैं बैटरी बैकअप की, तो approx six thousand plus M H की बैटरी देख मिलेगी एंड वन ट्वेंटी फाइव वोट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देख मिलेगा, जिसमें फिफ्टी वोट का वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट रहेगा एंड यहाँ पर टेन वोट का रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट यहाँ पर रहने वाला है। तो ये थे दोस्तों सारे स्पेक्स स्मार्टफोन के जो कि निकल कर आए थे, जो कि हमने आपको बताए। I think आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। लॉन्चिंग डेट एंड प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। लॉन्चिंग डेट बताई जा रही है दो हज़ार पच्चीस के एंड, फरवरी एंड में ये स्मार्टफोन आ सकता है और सबसे पहले चाइना के अंदर देखने मिलेगा, उसके बाद कहीं हमें इंडिया में देखने को मिलेगा। एंड प्राइसिंग की बात करूँ तो अप्रोक्स fifty to fifty five thousand इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग रहने वाली है। तो ये थे दोस्तों सारे स्पेक्स इस स्मार्टफोन के। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।